Assalamu alaikum dear students. Today I will discuss a famous poem Grave in the Park by Taufiq Rafat. Dear students, आज की वीडियो में मैं डिस्कस करूँगी एक पाकिस्तानी लिटरेचर से famous poem Grave in the Park जिसे लिखा है पाकिस्तानी पोइट ने Taufiq Rafat ने। तो शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। इस पोइम में बेसिकली Taufiq Rafat जो हैं वो चाइल्डहुड मेमोरीज शेयर करते हैं। तो इसकी फर्स्ट लाइन है देयर वाज अ ग्रेव के वहाँ एक कब्र थी in the middle of the park park के दरमियान में एक कब्र थी। इट्स ब्राउन रेक्टेंगल इसकी शेप जो थी वो रेक्टेंगल थी और ब्राउन कलर की थी making it off from the expanse of the ground surrounding it कि ये ग्राउंड से थोड़ी सी दूर थी, यानी इसको ऑफ साइड पर ग्राउंड से ऑफ साइड पर थी। The nearest tree was sixer away और जो इसका, इससे करीब तर दरख्त था वो इससे सिक्सर अवे था। यानी इसमें स्ट्रक्चर बताया हुआ है ग्रेव का कि ग्रेव जो है पार्क के मिडल में थी और इसकी शेप जो है रेक्टेंगुलर थी और इसके करीब कोई ज़्यादा दरख्त नहीं थे, बल्कि एक दरख्त था जो कि सिक्सर अवे था इससे। इसके बाद Taufiq Rafat कहता है दिस वाज द ग्रेव ये कब्र थी ऑफ अ होली मैन एक मुकद्दस आदमी की कब्र थी हुम नोबडी रिमेंबर्ड जो किसी को याद नहीं, यानी वो होली पर्सन किसी को याद नहीं येट समबडी केयर्ड लेकिन अभी भी कुछ लोग उसकी केयर करते हैं। इनफ टू लाइट कैसे केयर करते हैं कि वहाँ पर लाइट जलाते हैं क्ले लैंप एवरी नाइट यानी मट्टी के जो लैंप होते हैं वो हर रात वहाँ पर दिए जो है वो जलाए जाते हैं। In the lamp niche black with the use यानी वो ब्लैक अर्थ के साथ जो लैंप होता है और जो कि इस्तेमाल करके ब्लैक हो जाता है, यानी ब्लैक लैंप जो है वो यूज़ किया जाता है। तो इसमें बताया जा रहा है कि एक ग्रेव है, एक कब्र, और इसी प्लेस को, यानी इसी पार्क को Taufiq Rafat मतलब कि जो पोइट हैं वो यूज़ करते थे अपने फेलोज़ के साथ खेलने के लिए। सो ये चाइल्डहुड की मेमोरी बता रहा है कि एक कब्र थी पार्क में और वो एक होली पर्सन की थी और वो होली पर्सन कौन था कोई उसे नहीं जानता, लेकिन कुछ लोग अभी भी अकीदतमंद हैं, यानी वो वहाँ पर आकर लैंप जलाते हैं, यानी लाइट जलाते हैं, दिए जलाते हैं। A lot of banners banners थे बहुत ज़्यादा, फेस्टून्ड द शर्ब श्रबरी, यानी यहाँ पर बहुत ज़्यादा श्रब्स थे, जैसे कि वो जैसे होते हैं झाड़ियाँ वगैरह, बहुत ज़्यादा झाड़ियाँ। इट्स साइड्स वर ब्रिक, और इसकी साइड जो थी वो ईंटों से बनी थी। But the top was soft, यानी इसका जो टॉप था, कब्र का जो टॉप था, ऊपर वाला हिस्सा था, वो नर्म था। एंड कवर्ड विद ग्रास, और घास से कवर था, घास ने उसको ढांपा हुआ था। इट रिमाइंडेड मी, और ये चीज़ मुझे रिमाइंड करती है, मुझे याद दिलाती है of a lemon tart, lemon tart की याद दिलाती है। I shuddered with the irreverence श्रिव्ड बच्चे बोलते हैं कांप गया इरिवेंस कहते हैं बेइज्जती को। ठीक है, मैं इस बेइज्जती से कांप गया। अब उसमें, इसमें भी वो स्ट्रक्चर बता रहा है कि उसके अलाट ऑफ बहुत ज़्यादा बैनर्स थे, यानी बहुत ज़्यादा झाड़ियाँ थी और उसके साइड जो थे वो ब्रिक्स से बने हुए हुए हैं, ईंट से, उसके टॉप जो है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है और उस, उसे घास ने कवर किया हुआ है, यानी उसका जो ऊपर वाला हिस्सा है ना कब्र का, उसे घास ने कवर किया हुआ है। और ये चीज़ मुझे याद दिलाती है लेमन टॉड की। फिर वो कहता है कि मैं इस बेइज्जती से कांप गया। 25 टू 32 लाइन्स में कहता है इट्स साइड्स वर ब्रिक, इसकी साइड जो थी वो ईंटों की बनी हुई है, weathered and broken and unfashionably slim, यानी इसकी जो साइड्स वो ईंटें लगी हुई ना, बहुत ज़्यादा पुरानी कब्र कह लें, उसकी साइड जो थी वो टूटी हुई थी, ईंटें जो है वो टूटी हुई थी, अनफैशनेबली स्लिम यानी पतली हुई हुई थी, जैसे कि गैर फैशन पतली हुई हुई थी। On it were drawn and freshened every day with the charcoal or chalk, के ऑन it were draw, के हम ड्रा करते थे, एंड फ्रेशनड एवरी डे, हर दिन उसको फ्रेश करते थे, विद चारकोल और चाक, चारकोल या चाक के साथ, द सेट्स ऑफ स्टम्प्स, यानी उन्हें स्टम्प्स के लिए यूज़ किया जाता था, एट which we ball, जहाँ पर हम खेलते थे, बॉलिंग करते थे, यानी जैसे कि वो विकेट बना देना, तो वो उसी दीवार पर उसके कब्र की जो ब्रिक्स थी लगी हुई हुई उस पर वो तीन चार लाइनें जो है वो ड्रा कर देते, वो उनकी विकेट होती थी। तो ये पॉइंट बता रहा है कि हम इस तरह खेलते थे और उस कब्र को विकेट के तौर पर यूज़ करते थे, यानी उस पर चाक वगैरह लगाते थे, उससे लाइनें लगाते थे, विकेट्स बनाते थे। देन वो कहते हैं the Saint I was sure, और ये सेंट I was sure, मुझे यकीन था, वाज अ जायंट, के कोई जायंट था, who swallowed children, जो बच्चों को निगल जाता था, यानी ये कोई जायंट था, यानी देव कामत जैसे कि मुझे यकीन था कि ये जो होली पर्सन या कह लें ये एक देव कामत था जो कि हुआ स्वैलोड चिल्ड्रन, जो बच्चों को निगलता था। सर्टेनली his grave, और उसकी कब्र वाज द बिगेस्ट, बहुत बड़ी थी, I had seen, जो कि मैंने देखी, to look at the top, मतलब उसकी जो कब्र थी वो बिगेस्ट थी, बड़ी थी, to look at the top, उसके टॉप को देखने के लिए I had to jump madly, मुझे पागलों की तरह जंप लगाना पड़ता था। मतलब कि उसकी कब्र जो है वो क्या थी, बिगेस्ट, बड़ी थी, जिसकी वजह से मेरी कद इतनी नहीं थी कि मैं जो है वैसे देख सकता नॉर्मली, तो मैं वहाँ पर जंप लगाता था पागलों की तरह उस कब्र को टॉप से देखने के लिए। देन वो कहता है स्टैंडिंग एज इट वाज, खड़े थे जैसा कि इट वाज थी, in a large bare patch, यानी एक नंगी पिच पर थी, इट डोमिनेटेड द लैंडस्केप, और ये लैंडस्केप पर डोमिनेट थी, ठीक है, यानी जो ज़मीन की ताज़ीन है उस पर ये डोमिनेटेड थी। इट्स साइड्स परमिटेड, और इसकी जो साइड्स थी परमिटेड इजाज़त देती फोर मैचेस एट वंस के एक आ, बार में चार मैचेस खेलने की हमें इजाज़त देती थी। विंटर आफ्टरनून्स, मौसम सरमा के सपहर को we played there हम वहाँ पर खेलते थे टिल नाइट लास्टेड जब तक के ये होती थी नाइट होती थी, यानी सॉरी लाइट होती थी, तब तक हम वो वहाँ पर खेलते थे, यानी लाइट का होना, यानी जब तक अंधेरा नहीं हो जाता था हम वहाँ पर खेलते थे। Then वो कहते हैं इन the dark अंधेरे में I was scared of it मुझे इससे डर लगता था। समटाइम्स when I forget जब हम बाजू का जब हम भूल जाते सॉरी uh, मैं भूल जाता अ बैट और अ बॉल कि कोई बल्ला या गेंद वगैरह भूल जाता and went back to fetch it fetch कहते हैं लेना और मैं वापस उसको लेने जाता बल्ला या बॉल जो है वो मैं घर भूल जाता सॉरी भूल जाता तो मैं उसको जब वापस लेने जाता I would not be go alone मैं अकेला नहीं जा सकता था क्योंकि मैं डरता था। ये पोइट का फियर दिखाया गया, उसका डर दिखाया गया। बट टेक अ फ्रेंड एक दोस्त को लेके जाता और प्रेफरेबली टू या दो को, यानी एक दो दोस्तों को लेकर जाता और मैं वहाँ से बॉल जो है वो लेकर आता था अगर मैं बॉल भूल जाता या बल्ला भूल जाता, यानी मैं वहाँ पर डरता था। We all pretended हम सब प्रिटेंड करते थे। As loudly as we could ऐसे ऊंचाई से ऐसे ऊँचा जैसे कि हम कर सकते थे। It was for a company जैसे कि ये किसी कंपनी का हो कंपनी के लिए था। It was then we notice फिर हमने नोटिस किया। The oil lamp burning कि वहाँ पर कोई तेल वाला लैंप जो है वो जल रहा है। श्योरली यकीनी तौर पर some djinn had come in our absence djinn means के कोई जिन कि चंद जिन जो है वो had come in our absence के हमारे गैर मौजूदगी में आए लिट इट इसको जला दिया एंड वैनिश्ड और फिर गायब हो गया। वैनिश मीन्स के गायब हो गया। कि हम ऐसे प्रिटेंड करते थे जैसे कि हम मतलब इतने लाउडली ऊँची ऊंचाई से या कह इतने ज़ोर से जैसे कि हम कर सकते थे, किसी कंपनी के लिए कर रहे हैं या और हमने ये भी नोटिस किया कि एक ऑयल लैंप जो है वो जल रहा है और यकीनी तौर पर ऐसे जैसे कि कोई जिन आके उसने जला दिया हो हमारे गैर मौजूदगी में और फिर जला के जो है वो गायब हो गया हो। कमिंग बैक होम घर वापस आते हुए थ्रू the fourteen fields चौदह खेतों में से घर आते थे और शॉर्टकट शॉर्टकट लेकर we had to pass हम गुजरते थे through a Hindu grave yard हम हिंदू के मुकबरात से गुजरते थे और बर्निंग घात जहाँ पर घात जो है वो जल रही होती थी और what ever it was ये जो भी था अबंडेंट बाय इट्स लुक हम इसको देखने से जो है वो इसको देखने को तर्क करते थे मतलब हम उसको नहीं देखते थे, ठीक है? तो ये लिखा, इसके बाद है कि जब एज अ गुड मुस्लिम कि एक सच्चे मुसलमान होने की हैसियत से it was a matter of honour ये इज़्ज़त का मामला था। We should piss on the mounds we should piss हमें पिस करना चाहिए था ऑन the mounds टीले पर, यानी यूरिन करना चाहिए था किस पर? माउंट कहते हैं टीले पर। सो अनबटनिंग our flies यानी हम अपने मक्खी को जो है वो अनबटन करते थे, खोलते थे विद क्विक सिल्वर फिंगर्स अपनी सिल्वर अंगूठों के साथ, उंगलियों के साथ। We pissed a few drops के हम जो है चंद कतरे जो है वो पिस करते for the sake of honour इज़्ज़त के लिए एंड लेफ़्ट विस्लिंग और फिर सिटी जो है वो बजाते इन our short shorts के लिए। Then फिर then the family moved इसके बाद, यानी वो उसने अपनी स्टोरी सुनाई कि ये ये हम करते थे, वहाँ से जब हम वापस आते थे मैच खेल के जब वापस आते थे घरों को तो चौदह खेतों में से जो है हम गुजरते थे, शॉर्टकट लेते थे और फिर रास्ते में जो है वो एक हिंदू ग्रेव यार्ड भी आता था और जहाँ पर हम ये अकीदतन समझते थे कि वहाँ पर पीस करके जाना चाहिए था और फिर हम वो ऐसे ही करते थे, दो थ्री ड्रॉप्स करते और then जो है विस्लिंग करते, यानी सीटी बजाते शॉर्ट्स के लिए। Then the family इसके बाद जो फैमिली थी मूव्ड मूव कर गई टू अनदर टाउन दूसरी जगह पर, यानी दूसरे शहर मूव कर गई and that town was ours for seventeen years और हम वहाँ पर सत्रह साल के लिए रहे। यानी आप पॉइंट कह रहे हैं कि हम फिर इसके बाद मूव कर गए थे दूसरे शहर और वहाँ पर हम सत्रह साल के लिए रहे। इन इट्स एक्साइटमेंट और इस एक्साइटमेंट में, इस जोश में I forget the grave मुझे वो कब्र जो है वो भूल गई, मैं उस कब्र को भूल गया। Till the break up of the continent तब तक जब तक बर सग़ीर आज़ाद हुआ ब्रॉट मी बैक और हम वापस आ गए to my own home town यानी हम अपने घर फिर वापस आ गए, यानी जब पार्टीशन हुई पार्टीशन के बाद हम घर वापस आ गए। I was surprised मैं बहुत ज़्यादा हैरत अंगेज़ हुआ टू फाइंड it unchange इसको अनचेंज पाकर तब्दील ना होकर मतलब उसमें कोई तब्दीली नहीं आई थी, उसको अनचेंज पाकर बहुत ज़्यादा सरप्राइज़ हो गया था। As soon as I could जैसे जल्दी हो सका I could I went to the park यानी जितना मेरे लिए मुमकिन हो सका मैं कहाँ गया, पार्क गया। अब कौन से पार्क गया जहाँ पर ये खेलते थे बचपन में। There was a grass on the fields तो यहाँ खेतों पर जो है वो क्या थी? ग्रास थी, घास लगी हुई थी and a lot more trees और बहुत ज़्यादा दरख्त हो गए थे। जैसे हमने स्टार्ट पोएम के स्टार्ट में देखा था, ये क्या पॉइंट कह रहे थे कि जहाँ पर हम खेलते थे, जिस पार्क में हम खेलते थे, वहाँ पर एक ही दरख्त था और जो सिक्स अवे था उस ग्रेव से। लेकिन अब वो कहता है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा दरख्त उग गए, यानी बहुत ज़्यादा दरख्त हैं। The playing area और जो वो उनका प्लेइंग एरिया था हैज़ बिन शिफ्टेड नॉर्थ वो नॉर्थ में यानी शुमाल की तरफ़ शिफ्ट हो गया। एट फ़र्स्ट पहले I could not locate locate कहते हैं तलाश करना the grave यानी पहले मैं ग्रेव को, कब्र को तलाश ना कर सका। लेवल्ड I thought मतलब वो बराबर किया हुआ था I thought मैंने सोचा but it was there all right लेकिन वो वहाँ पर थी कब्र नेवल हाई नाफ से ऊंचाई पर वो कब्र थी। यानी जब वो टाउन से, यानी दूसरे टाउन जब गया, फिर वहाँ से जब वापस आया पार्टीशन के बाद तो ये उधर वापस मतलब उस पार्क गया जहाँ पर ये खेलते थे। तो वो कहते हैं कि वहाँ उस पार्क में बहुत ज़्यादा चेंजेस आ गई थी, बहुत ज़्यादा दरख्त हो गए थे, घास बहुत ज़्यादा हो गई थी, जो हमारा प्लेइंग एरिया था उसको शिफ्ट कर गया कर दिया था। इसलिए मुझे कब्र तलाश करने में भी मुश्किलात पेश आई मतलब मैं जल्दी तलाश ना कर सका। फिर मैंने तलाश की तो वो हाई नेवल हाई मतलब कि नाफ से ऊंचाई पर था। ऑफ एम्बेरसेबल विड्थ और उसकी चौड़ाई एम्बेरसेबल विड्थ यानी उसकी जो चौड़ाई थी एंड ट्रीज एम्बेरसेबल मतलब कि uh, जो हमारे पास उसकी चौड़ाई यानी इन जो काबिल कबूल चौड़ाई होती है एंड थ्री स्ट्रीट्स लॉन्ग और थ्री स्ट्रीट्स जो है वो लंबाई थी उसकी। यानी उसकी काबिल कबूल चौड़ाई और स्ट्रीट्स वैसे तरक्की को बोलते हैं, उसके थ्री गुना जो है वो कहने लंबाई बढ़ गई थी। लिचन्स हैड कवर्ड जो लिचन है उसने कवर किया था the stamps marking stamps marking वाली जगह को लिचन ने कवर किया था। It's single डिवोट अब लिचन क्या होती है? ये एक डिजीज़ भी पैदा करती है। सो, इसने जो है लिचन ने जो है बेसिकली वो जिस दीवार पर ये लोग स्टैम्प्स विकेट बनाते थे चाक वगैरह से उसको उस जगह को लिचन ने कवर किया हुआ था। It's single devout जो उसका एक अकीदत था हैड यानी अकीदतमंद हैड लॉन्ग अगो डाइड कि जैसे कि यानी इसका एक ही अकीदतमंद काफ़ी अरसे पहले ही जो है सर्दी की वजह से फौत हो चुका था। फॉर the नीच वाज कोल्ड यानी सर्दी की वजह से पहले ही फौत हो चुका था। इसके बाद लास्ट कुछ लाइंस में है the trees that were tall then और जो दरख्त थे वो uh, जब लंबे थे पहले बहुत ज़्यादा लंबे थे आर मेयर सो और अब भी हैं एंड अंकल्स have dwindled और जो अंकल्स हैं उन्होंने घटा दी to an amiable height amiable height को घटा दी। एमिएबल हाइट मतलब मिलनसार ऊंचाई को जो है अंकल्स ने घटा दिया एंड सम have vanished और इसमें से कुछ जो है वो गायब हो गए, यानी कुछ की ऊंचाई जो है वो घट गई और कुछ गायब हो गए। We look eagerly हम बड़े पुरजोश तरीके से देखते थे फॉर सिमिलर साइन्स कुछ साइन्स यानी अभी कुछ अलामात ढूँढने की कोशिश कर रहे हैं जो पास्ट में थी, वो अलामात ढूँढने की कोशिश कर रहे हैं। आर डिसअपॉइंटेड और मायूस हो गए एंड मॉक our selves mock कहते हैं मजाक उड़ाया और हमने अपना मजाक उड़ाया। फॉर बीइंग सेंटीमेट सेंटिमेंटल यानी इस uh, इसके लिए इमोशन के लिए हमने अपना मजाक उड़ाया कि हम अब उस साइन को ढूंढ रहे हैं। This was expected और ये तवक्को की जाती थी बट who can foretell के कौन पेशन गोई कर सकता है एट which childhood site यानी चाइल्डहुड बचपन की साइट का कौन पेशन गोई कर सकता है, यानी कौन बता सकता है कि हम बचपन में कहाँ कहाँ पर थे, कहाँ खेलते थे, कैसे कैसे वो सारा स्ट्रक्चर कौन बता सकते है, कौन उसकी पेशन गोई कर सकता है। That final इल्यूज़न और ये आखिरी वहम और पर्टिकुलर मेमथ के हमारा जो ख़ास मेमथ था will be laid to rest वो भी वो यहाँ पर सुपुर्द खाक किया गया। सो, ये थी ओवरऑल पोएम्स की लाइंस। इस पोएम में जो एक पोएट है वो कहना क्या चाह रहा है, वो कहना चाह रहा है अपनी मेमोरीज शेयर कर रहा है कि हम बचपन में एक पार्क में खेलते थे, एक उसमें ग्रेव था, उस ग्रेव का वो स्ट्रक्चर बताता है कि ग्रेव किस कलर का, ब्राउन कलर का रेक्टेंगुलर उसका स्ट्रक्चर था, शेप था, उस उस ग्रेव के पास वो जो है वो पिच उनकी थी यानी जहाँ पर वो खेलते थे और उस ग्रेव पर जो है वो लाइन्स लगा के वो अपनी विकेट बनाते थे। Then वो किसी और जगह पर शिफ्ट हो गया, जब वो वापस आया तो वो जगह टोटली चेंज हो चुकी थी, स्ट्रक्चर बिल्कुल चेंज हो चुका था।
यानी वहाँ पर पहले दरख्त वाला नहीं थे, फिर बाद में जब ये रिटर्न हुआ, वापस आया कुछ सालों बाद तो वहाँ पर दरख्त हो गए थे। और अब वो बचपन के साइंस ढूँढने की कोशिश कर रहा है, अलामात ढूँढने की कोशिश कर रहा है कि हमें बचपन थोड़ा बहुत जो है वो यहाँ से हम ढूंढ सकें कि हम कहाँ कहाँ खेलते थे और कैसा हमारा बचपन था। तो वो सारा कुछ जो है वो मेमोरीज ढूँढने की कोशिश कर रहा है। सो I hope आप लोगों को ये पोइम आज की क्लियर हो गई होगी। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़।